ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 9 दिसंबर 2023 शनिवार का दिन है अग्धन मास मारगशी शमाहा के कृष्ण बक्ष की एका रशी तथा द्वादशी तिती रहेगी चित्रा नमक नक्षत्र होगा एवं तुला राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में रहेंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से शुरू हो करके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षित्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के नुसर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी वरश्चिक रासी में वहीं चंदरमा तुला राशी में, मंगल ग्रह वरश्चिक राशी में, बुद्ग्रह धनू राशी में, देव गुरू वरहस्पती जोकी मेस राशी में, शुक्र ग्रह तुला राशी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहु ग्रह मीन राशी में तथा केटू ग्रह कन्य राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार वरशब करक कन्या वरश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां सबसे दिखभागी शली रेने वाली है कारिक्षित्र में इनको नती और प्रगती के उत्ता मौसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसार नय काम नई जुम्मेदारी इनको मिल सकती है जो भी काम इनके द्वारा शुरू किया जाएगा उसमें आगे चल करके इनको अधिक से अधिक फाइदा होगा सुर्योदय सुबह 6 बच के 54 मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम को 5 बच के 30 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 4 दो पहर 3 बच के 31 मिनिट पर होगा शुब मोहरत की अगर हम बात करें तो शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन जो सबसे पहला शुब मोहरत रहता है वह सुबह 7 बचे से लेके 9 बचे तक शुब का चोग्रिया रहेगा तथा उसके बाद दो पहर 12 बचे से लेकर के अब और अम्रत का चोग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेस से लेकर के मीन सभी भारा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं आपकी प्रतिभाव योगिता के अनुर्षार आपको अपने कारियों के उचित परिनाम प्राप्त होंगे कामकाज तथा केरियर को महत्तु देंगे परंतु पहली प्रात्मिक्ता आपकी परिवार ही रहेगी आपकी संतान को लेकर के आपको फाइदा होगा तथा संतान की प्रगति के भी शुब समाचार आपको प्राप्त होंगे उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुब फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं ब्रशब रासी की अज आप अपनी जिम्मेडारियों को वखो भी अंजाम देंगे साथ ही आपकी अपनी होबी संबंदी कारियों में रुची रहेगी घर के बड़े वजुर्गों का प्रेम तथा आशिरवाद बना रहेगा सामाजिक कल्यान कारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा जिसकी वजह से आपकी प्रसंसा होगी दूसरों के पारिवारिक मामलों में उलजने से आपको बचना चाहिए अनथा आपको नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी गरिब व्यक्ती को आटा या गेहूं का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आप आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की कोई शुब समयचार मिलने से मन में प्रसंता बनी रहेगी धन की आवक जावक लगी रहेगी और परिवार के सांथ किसी धार्मिक अत्वा सामाजिक आयोज दिन में भाग लेने का अउसर भी प्राप्त होगा विवाह योग्य व्यक्तियों की विवाह की बात आगे बढ़ेगी दिन के दूसरे पक्ष में कोई ऐसा समाचार मिलेगा जिससे घर में जो है खुशिया अचानक व्याप्त हो जाएगी कारिक्षितर में पहले जो आपने सहरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की अवशकता है गरह स्थितिया आपके पक्ष में बनी हुई है अतहाब अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजिगीद्गी से अंजाम दे भविशी को लेकर कोई सकारात्मक योजना बनेगी शाशकी कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा जिससे उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे और कुछ लोग आपके खिलाप नकरात्मक वातारन बनाने का प्रयास करेंगे लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे अधिया भोजन के बाद में कोई भी फल खाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी धार में क्रिया कलापों में भी आप व्यस्त रहेंगे लोगों के साथ मेल जोल बढ़ेगा तथा पुराने तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी यह समय अपनी आर्थिक सिती को मजबूत करने का है इसलिए पूरी महनत से अपने कारियों के प्रति समर्पित रहे दूसरों के मामलों में ज़्यादा इंटर्फेर करने से आपको नुकसान हो सकता है और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भाग प्रास्त करने में सक्षम रहेंगे तथा अपनी ख्रमता को कारियर प्रोफेशन आध्यातमादी कारियों में लगाएंगे रूजमर्रा के देने कार्य बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे परन्तु कई मामलों में धैर इसे काम लेने की आउशक्ता है जल्दबाजी तथा लापरवाही की वजह से कारियों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकती है अर्थिक मैमलों में इस्थितिया आपके पक्ष में नहीं है इस समय फिजूल खर्ची पर नियंतरन आपको रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में पक्षियों को दाने डा नाम हासिल होंगे इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्थावान रहे सांथी सामाजिक गति विदियों में भी आपकी उपस्तिती बनी रहेगी भूमे भवन वाहन खरीत फरोक्त का काम भी संपन्न हो जाएगा ध्यान रखे कि आपका ही कोई नजदी की मित्र आपके खिलाप कोई शडियंत्र फेला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचना आपके लिए बहुत आवश्य होगा और विध्यारतिय अपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे तो आवश्य ही उनको फाइदा होगा और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदर में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज अपना ध्यान भावी लक्ष की और पूरी तरह आपक बढ़ेगा और आपको लाभप्रद इस्तियां निर्मित होगी परंतो अपनी दिन चरिया संबंदित कारियों को व्यवस्थित पूर्ण तरीके से निप्टाने का प्रयास करें व्यस्थता के बावजोत सामाजी कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा कोई भी काम जल्द चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की समाई पिछली गलतियों से या कमियों से सीख लेकर के आगे बढ़ने का है जो मेहनत आज आप करेंगे उसके फालतू कामों और दोस्तों के साथ घूमने फिरने में आपका समय बितित होगा जल्दबाजी में कोई भी नड़ने न करें और उपाई के रूप में लाल कुंकुं का तिलक लगा करके निकलना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज आप अपनी लोकप्रिता के साथ साथ अपने संपर्कों को भी बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहेंगे नए मित्र नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं जिनके माध्यम से आपको एक नई भावी बनाना चाहिए अज किसी भी प्रकार का लोन या उधार लेने की योजना न बनाएं क्योंकि भविश्य में उसे चुकाने में दिक्कते आपको उत्पन हो सकती हैं सांथी किसी भी व्यक्ति के साथ धन संबंदी लेंदेन बिलकुल न करें कई बार ज्यादा सोच वि आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं कुम्बराशी की आज कई प्रकार की गती वीडियो में आपकी व्यस्ता बनी रहेगी सांथी सामाजिक दाइरा बढ़ेगा कहीं से मन मताबिक आपको फाइदा भी होगा ध प्रम साउधानी की आउशकता होगी नए लोगों से व्यभार करते समय भी आपको बच करके रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में गुर चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिश आपको अनुभव होगी कठिन से कठिन कारियों के परिणाम आप अपनी द्रण निश्चय सक्ती से निकालने में सक्षम हो जाएंगे कभी कभी दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको साउधान रहना और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिसरी और सोफ खां लेंगे तो आपका दिन शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा तो मित्रों या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको कर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी करश्कन साधर धन्यवाद